तो चलो बच्चों, अभी तक आ, हम इसके आगे सॉल्व करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हमें अपलोड किया, उसको देख लेना। अब हम स्टार्ट करते हैं बेसिकली एनएलएम, ठीक है। तो एनएलएम कर लेते हैं सबसे पहले, उसके बाद हम वर्क एनर्जी पावर रोटेशन वगैरह करेंगे। ये देखो 2023 में आया हुआ था पहला क्वेश्चन। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है और एक पुली है, सब कुछ बताया नहीं गया है, तो पुली आइडियल है, स्ट्रिंग आइडियल है, इंक्लाइन मासलेस है सब कुछ। लेकिन ये दो छोटे छोटे ब्लॉक हैं वो इंक्लाइंड प्लेन पे रखे हुए हैं और ये एंगल 60 है, ये एंगल 30 है, ऐसा दिया हुआ है। ये 4 के जी है, 1 के जी का है। तो चलो मान लेते हैं ये इधर ए एक्सलेशन से आ रहा होगा। अगर आप ये इधर मान लिए और ए की वैल्यू पॉजिटिव आएगा तो आप सही होगे कि ए इधर ही आएगा, नहीं तो ए ऐसे हो सकता है, समझ रहे ना। ए अगर सॉल्व करने के बाद निगेटिव आया तो ए की डायरेक्शन ऐसे हो सकती है, तो आप ऐसा मान सकते हैं। तो अगर ये इधर आएगा तो स्ट्रिंग से जुड़ा हुआ, तो ये भी सेम एक्सलेशन से आएगा, सेम एक्सलेशन के मैग्नीट्यूड से आएगा मेरा मतलब। तो यहाँ से ये और टेंशन इस स्ट्रिंग में जो टेंशन है वो टी ही होगी, क्योंकि एक ही स्ट्रिंग है तो इस स्ट्रिंग में टेंशन टी है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। अब ये जो फोर के जी है इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओ। फोर के जी पर देखोगे तो इधर लगेगा एम जी साइन सिक्सटी और इधर लगेगा इसके अपोजिट लगेगा टेंशन टी और ऊपर जाएगा नॉर्मल और इस नॉर्मल के अपोजिट आ जाएगा एम जी कॉस सिक्सटी। तो अगर ये एक्सलेशन से इधर आ रहा है तो देखो सबसे पहला एक फर्स्ट मेथड है, तो फर्स्ट मेथड में एक ट्रिक बताया हूँ डायरेक्ट टेंशन निकालने का, ठीक है ना। इस ट्रिक को आप देख लेना, मेरे चैनल पे सर्च कर लेना। तो यहाँ से तुम देखोगे फर्स्ट मेथड, तो इसमें डायरेक्ट एक लाइन में सॉल्व कर लोगे। ये ट्रिक है forward force multiplied by backward mass, ठीक है ना, plus backward force multiplied by forward mass और divided by summation of mass. ये जो ट्रिक है वो एक लाइन में सॉल्व कर देगा। फॉरवर्ड फोर्स वो होता है जो पूरे सिस्टम को पुल करता है और बैकवर्ड फोर्स जो उसको पीछे खींचता है। तो ये आ जाएगा एम जी साइन थर्टी, इसको पीछे खींचेगा तो एम जी साइन थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी वन, और ten multiplied by sine thirty one by two, तो ये आ जाएगा पाँच न्यूटन। और एम जी इसकी जो वैल्यू आ जाएगी तो mass is equal to four G की वैल्यू टेन और sine sixty root three by two, तो root three by two that is five, मतलब ये आ जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री। तो ये आ जाएगा फॉरवर्ड फोर्स जो आ जाएगा वो ट्वेंटी रूट थ्री है भाई, जो सिस्टम को आगे खींच रहा है मेरे भाई, तो ये ट्वेंटी रूट थ्री और मल्टीप्लाई कर दूँ बैकवर्ड मास कितना वन के जी प्लस बैकवर्ड फोर्स और forward mass divided by summation of mass five. तो फाइनली ये सोल्यूशन कितना बना, ये बना ट्वेंटी रूट थ्री और प्लस ट्वेंटी और डिवाइडेड बाई फाइव। तो यहाँ से अगर आप बात करोगे तो फाइव कॉमन आ जाएगा यहाँ से, तो यहाँ से बनेगा फोर रूट थ्री और प्लस फोर, मतलब कुल मिला के four root three plus one इसका सोल्यूशन है। तो four root three plus one इस हिसाब से अगर तुम देखोगे फाइनली तो four root three plus one, तो सेकेंड ऑप्शन अपना मैच कर जाता है इसके साथ। This is the correct solution. तो ये तो पहला मेथड हुआ। दूसरा मेथड ये हुआ कि अगर इतना नहीं आता, इस, इस ट्रिक को नहीं आता है तो इक्वेशन लिख दो। तो पहले वाले का, पहले वाले का इक्वेशन लिखो, पहले वाले पे देखो, पहले वाले पे ये इधर लगा ट्वेंटी रूट थ्री और इधर लगा टेंशन टी, आ रहा है इधर, तो इसका एक्सलेशन बना twenty root three minus T is equal to M A. भाई net force is equal to क्या होता है किसी बॉडी पे, mass multiplied by acceleration, equation number first. दूसरा वाला जो ब्लॉक है वो टेंशन इसमें आगे लगेगा और इस पर पाँच न्यूटन पीछे लग रहा और ये जा ऊपर रहा है, तो T minus five is equal to M A, तो इक्वेशन नंबर टू। अब इसको तुम, इसको तुम सॉल्व करोगे ट्वेंटी रूट थ्री और minus T equal to four A और ए, तो सॉल्व फॉर, इसको तुम सॉल्व करोगे solve for, solve for A and T, तो ए और टी के लिए सॉल्व करोगे तो टी, टी माइनस फाइव इतना आ गया, तो यहाँ से टेंशन की जो वैल्यू आ जाएगी, टेंशन की वैल्यू वो four root three plus one आ जाएगा और एक्सलेशन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी four root, four root three. यहाँ से आसान सवाल है ये, ऐसे छोटे-छोटे, अ, जो बच्चे होते हैं वो करते हैं भाई रूट थ्री माइनस वन, तो ये वाली चीज़। तो यहाँ से तुम देखोगे तो this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको बहुत मज़ा आया होगा, बहुत आसान तरीके से समझाया हूँ। आई होप कि go through this method, this is the trick we can solve in single line of this problem. Thanks for watching this video, bye bye.